परमेश्वर के वचन से कितना कुछ सीखने को मिलता है। सही बात है, जीवन और भक्ति के लिए जो कुछ चाहिए प्रभु के वचन के अंदर है। प्रिय दर्शकों, हम आज अपने चारों तरफ देख रहे हैं कि बहुत लोग आर्थिक संकट में रहते हैं। आज ऐसा है कि हर बात के लिए लोन मिल जाता है, लोग हमारे पीछे पड़े रहते हैं, लोन ले लो, आपको क्या चाहिए, कार चाहिए लोन ले लो, घर चाहिए लोन ले लो, लैपटॉप चाहिए लोन ले लो, मोबाइल चाहिए लोन ले लो। लोन देने वाले हमारे पीछे पड़े हुए, क्रेडिट पे सब कुछ चल रहा है। ऐसे में लोग कई बार कर्ज ले लेते हैं, लोन ले लेते हैं, वापस दे नहीं पाते। अक्सर ऐसा भी देखने में आता है कि जो चीज नहीं चाहिए वो भी ले लेते हैं, जरूरत से ज्यादा ले लेते हैं। अच्छा, अपनी गाड़ी सही चल रही है, पर किसी ने आके कहा कि अरे ये गाड़ी क्यों, इस गाड़ी को छोड़ो, बेहतर गाड़ी ले लो, महंगी गाड़ी ले लो, 15 लाख 20 लाख की गाड़ी ले लो। और बेवजह कई बार हम अपने ऊपर कर्ज लेकर आ जाते हैं, जरूरत से ज्यादा खर्च देते हैं, हमारी चादर के बाहर पांव पसार देते हैं। तो हम आज अपने चारों तरफ लोगों को आर्थिक संकट में देखते हैं। 5000 कमाने वाला भी मुश्किल में है, और मैंने देखा कि 20,000 कमाने वाला भी मुश्किल में है, 50,000 कमाने वाला भी मुश्किल में है, और जो 1 लाख कमा रहा है वो भी दिक्कत में है। पर मित्रों, प्रभु हमसे क्या चाहता है? प्रभु चाहता है कि हमारी जरूरतें पूरी हों। एक आयत देखिए, दूसरा कुरिन्थियों 9 अध्याय और उसकी 8वीं आयत, Second Corinthians chapter 9 verse 8। वहां क्या लिखा है? परमेश्वर सब प्रकार का अनुग्रह तुम्हें बहुतायत से दे सकता है, जिससे हर बात में और हर समय सब कुछ जो तुम्हें आवश्यक हो तुम्हारे पास रहे, और हर एक भले काम के लिए तुम्हारे पास बहुत कुछ हो। तो प्रभु की इच्छा क्या है? प्रभु की इच्छा यह है कि प्रभु का अनुग्रह हम पर हो और हर बात में और हर समय सब कुछ जो हमारे लिए आवश्यक है वो हमारे पास रहे, और हर भले काम के लिए हमारे पास बहुत कुछ हो। यह है प्रभु की इच्छा।
तीसरा यूहन्ना दूसरी आयत में भी हम देखते हैं, वहां लिखा है जैसे तू आत्मिक उन्नति करता है वैसे सब बातों में उन्नति कर और भला चंगा रह। सब बातों में उन्नति कर और भला चंगा रहे। प्रभु चाहता है कि हम सब बातों में उन्नति करें, हमारी आवश्यकताएं पूरी हों। प्यारे मित्रों, आज मैं थोड़ा समय लेकर वचन में से आपको बताना चाहता हूं कि हमारी आर्थिक आशीषों की चाबी, हमारी आर्थिक समृद्धि की कुंजी हमारे हाथ में है। अगर हम परमेश्वर के वचन की कुछ बातों को समझ लें और परमेश्वर के वचन के अनुरूप जीना शुरू कर दें, तो परमेश्वर अपने वचन के अनुसार हमारे जीवन में ऐसा कार्य करेगा कि हमारी सारी आर्थिक जरूरतें पूरी हो जाएंगी। एक राज है और वो राज इसी अध्याय में, दूसरा कुरिन्थियों अध्याय 9 और उसकी छठवीं आयत। अभी हमने पहले आठवीं आयत पढ़ी थी प्रभु की मनसा को पहचानने के लिए। अब हम छठवीं आयत में देखिए क्या लिखा है। परंतु बात यह है, जो थोड़ा बोता है वह थोड़ा काटेगा भी, और जो बहुत बोता है वह बहुत काटेगा। जो थोड़ा बोता है वो थोड़ा काटेगा, जो बहुत बोता है वो बहुत काटेगा। एक बहुत ही सरल सा सिद्धांत, अ सिंपल यूनिवर्सल प्रिंसिपल। तो परमेश्वर इस वचन के द्वारा हमसे कहता है कि तुम्हारी आर्थिक जरूरतों को पूरा करने की चाबी तो मैंने तुम्हारे हाथ में दे रखी है, अब तुम जो करना चाहते हो करो। प्रभु हमारी जरूरतों को पूरा करेगा। He will meet our need but not our greed. हमारे लालच को तो परमेश्वर कभी पूरा नहीं करेगा, पर हमारी जायज जरूरत को परमेश्वर निश्चय ही पूरा करेगा। जब ये वचन यहां से चल रहा है, अगर आप आर्थिक संकट में और आर्थिक जरूरतों में हैं तो आप जरूर ध्यान से सुनें और प्रार्थना पूर्वक सुनें और अपने मन को तैयार करें कि आपको क्या करना है। प्रभु चाहता है कि हम एक कर्ज मुक्त जीवन बिताएं। मैं शुरू में ही सभी दर्शकों से, खास करके प्रभु से प्रेम करने वाले और प्रभु के भय में चलने वाले सारे दर्शकों से कहना चाहता हूं, एक कर्ज मुक्त जीवन बिताएं। कुछ लोगों की आदत होती है इधर से भी कर्ज लेना, उधर से भी कर्ज लेना, लोगों से कर्ज लेना। अभी एक व्यक्ति से मेरी बात हो रही थी, उस व्यक्ति ने अपने यीशु मसीह में आने से पहले का अनुभव या प्रभु के भय में आने से पहले का अनुभव यूं बताया कि मैं तो लोगों से मित्रता ही इस मकसद से करता था कि दो चार बातें करूं, उनका दिल जीतूं और उसके बाद उनसे कुछ पैसा ले लूं। यूं पैसा ले लेकर के इस नौजवान ने, 35 साल के इस जवान ने अपने ऊपर 15 लाख रुपए का कर्ज कर लिया। अब सोचो, किसी से 10,000, किसी से 15,000, 50,000, 25,000 और कर्ज ले लेकर के अपने जीवन को चला रहे हैं।
अंततः पंद्रह लाख के कर्ज में चले गए। जिनसे पैसा लिया था वो पीछे पड़ गए, तो जान बचा के भागता फिरा। ऐसे में उस जवान पर प्रभु की रहमत हुई, प्रभु की दया हुई। मैं आपको बताना चाहता हूं, प्रभु नहीं चाहता कि हम कर्ज ले लेकर अपनी जिंदगी बिताएं। अगर आप, आपने बहुत लोगों से कर्ज लिया हुआ है तो प्यारे मित्रों, मैं आपको बताना चाहता हूं, कर्ज का एक एक पैसा चुका दीजिए। किसी और का पैसा अगर आपके हाथ में है तो वो आपके फायदे में कभी नहीं रह सकता। आपने जो वचन दिया था उस समय पर अगर आपने जिससे पैसा लिया उसको नहीं लौटाया है और वो आहें भर रहा है, वो रो रहा बेचारा, प्यारे मित्रों, आपके परिवार पर, आपके जीवन में फिर कैसे बरकत आएगी? प्लीज मैं आपसे विनती करता हूं, अगर आपने किसी का पैसा लिया है तो उसको चुका दें और कर्ज लेने की आदत छोड़ दें, बल्कि परमेश्वर के वचन का यह राज सीखें। क्या है यह राज? कि तुम बोना शुरू कर दो, तुम बोना शुरू कर दो, क्योंकि तुम जब बोओगे वो बीज फल लाएगा और तुम काटोगे। और सिद्धांत क्या है कि थोड़ा बोओगे तो थोड़ा काटोगे और ज्यादा बोओगे तो ज्यादा काटोगे। ये जो अध्याय है दूसरा कुरिन्थियों नौवां अध्याय और इससे पहले का अध्याय आठवां अध्याय, दोनों अध्यायों में बहुत से आर्थिक सिद्धांत सिखाए गए हैं। आप ध्यान से इसको बाद में अपने घर पर तसल्ली से पढ़िएगा। बोने की आदत डालें। इन आयतों का, खास करके इस आयत का, शायद मसीही जगत में बहुत दुरुपयोग भी हो रहा है। लोगों को यह सिखाया जा रहा है, भाई बो दो तो परमेश्वर बहुत देगा, सौ रुपए दो हजार दे देगा, हजार दो दस हजार दे देगा, लाख दो पचास लाख दे देगा। नहीं, मैं आज आपको वचन में से यह नहीं सिखा रहा हूं। परमेश्वर के यहां कोई लॉटरी नहीं है, प्रभु कोई जादूगर नहीं है कि आप सौ रुपए बोओगे तो वो हजार करके लौटा देगा, हजार बो दोगे तो दस हजार मिल जाएगा। ऐसे छिछले सिद्धांतों के कारण, शैलो टीचिंग्स के कारण लोग मसीह में तो मजबूत नहीं हो रहे हैं, वचन में मजबूत नहीं हो रहे हैं। लोग सोच रहे हैं कि प्रभु के पास कोई लॉटरी है, कोई स्कीम है, हजार दे दो दस हजार ले जाओ, दस हजार दे दो एक लाख ले जाओ। नहीं, परमेश्वर का वचन हमें ऐसा नहीं सिखाता है। यह तो मसीही जीवन को जीने का एक तरीका है, हमारी जरूरतों को, नीड्स को पूरा करने का एक राज है। मैं आशा करता हूं आप इस बात को शुरू में ही समझ चुके हैं। अब हम आगे बढ़ेंगे। इस नौवें अध्याय की दसवीं आयत पे गौर करें। यहां लिखा है नौवें, दूसरा कुरिन्थियों नौ और उसकी दसवीं आयत।
अतः जो बी बोने वाले को बीज और भोजन के लिए रोटी देता है, वह तुम्हें बीज देगा और उसे फलवंत करेगा और तुम्हारे धर्म के फलों को बढ़ाएगा। क्या लिखा है? परमेश्वर के बारे में लिखा है। परमेश्वर कौन है? बोने वाले को बीज और खाने वाले को रोटी, भोजन के लिए रोटी देता है। और लिखा है कि वह तुम्हें बीज देगा, परमेश्वर तुम्हें बीज देगा। क्या करने के लिए? बोने के लिए। और जब तुम उस बीज को बोओगे तो वो एक और काम करेगा, वो तुम्हारे बीज पर बरकत भेजेगा, आशीष भेजेगा और तुम्हारे बीज को फलवंत करेगा। और जब वो तुम्हारे बीजों को फलवंत कर देगा तो तुम्हारी आवश्यकताएं पूरी होंगी और भले कामों के लिए तुम्हारे पास बहुत कुछ होगा। प्रभु यीशु मसीह की जय हो, उसका नाम सदा धन्य माना जाए। आज मैं आपको यह वचन इसलिए बता रहा हूं कि प्रभु के अनुग्रह से इस वचन को मैंने आजमा कर देखा है। एक समय पर मैं नौकरी करता था, एक इंजीनियर था। महीने के अंत में मुझे मेरी तनख्वाह मिलती थी। परमेश्वर ने मुझसे कहा नौकरी छोड़ दे और मेरी सेवा के लिए निकल। अब जब सेवा के लिए निकले तो हमारे पास कोई तनख्वाह नहीं, कोई इस प्रकार की गारंटी नहीं। मेरी पत्नी सऊदी अरब के अंदर नौकरी करती थी। प्रभु ने उनसे भी कहा नौकरी छोड़, भारत में लौट जा और अपने पति के साथ प्रभु की सेवा कर। अब परमेश्वर का अनुग्रह हम पर हुआ, बहुत अच्छी तनख्वाह, सैलरी जहां हमें मिलती थी, ऐसी नौकरी छोड़कर हम निकल गए प्रभु की सेवकाई के लिए। प्रभु ने हमें तीन बच्चे भी दिए। पारिवारिक जरूरतें हैं, सेवा में बहुत सी जरूरतें हैं, कैसे पूरा करेंगे? प्यारे मित्रों, इस वचन को आजमा के देख लिया है और प्रभु ने आज तक, आज तक प्रभु, प्रभु के अनुग्रह से मुझ दास को नौकरी छोड़े हुए सत्रह साल हो गए और प्रभु के अनुग्रह से आज तक प्रभु ने सारी जरूरतें पूरी की हैं। यीशु को महिमा मिले, यीशु का नाम ऊंचा होता जाए। तो मैं जो आपको बता रहा हूं ये व्यक्तिगत जीवन, पारिवारिक जीवन और सेवकाई के अनुभव में से बता रहा हूं। हमारी कलीसिया की भी बहुत सी जरूरतें होती हैं, उनको भी प्रभु इसी तरह पूरा करता है। तो प्रभु ने जो आपको दिया है ना धन, वो सारा का सारा आपकी रोटी नहीं है कि भाई रोटी है खा जाओ। नहीं, प्रभु ने जो आपको धन दिया है उसमें आपकी रोटी भी है और उसमें बीज भी है। बुद्धिमान किसान कौन होता है?
बुद्धिमान किसान वो होता है जो इस बार फसल कटी है उसमें से वो पहले बीज तैयार करता है या बीज के लिए प्रावधान करता है, बीज का उपाय करता है और बीज के लिए वो सबसे अच्छा भाग हटा देता है। एक बार खाकर खत्म नहीं करना है, अगले बार इससे भी ज्यादा फसल की तैयारी करनी है। तो सबसे अच्छे भाग को वो बीज के रूप में हटा देता है या फिर अपनी फसल में से बीज का पहले उपाय करता है। आपको परमेश्वर ने जो आशीषें दी हैं, जो धन दिया है, उसमें बीज भी है। बीज को खा मत जाना, बीज को खा जाएंगे तो फिर खाने को कुछ नहीं मिलेगा। प्रभु ने जो दिया है उसमें से बीज को अलग करें, बीज को बोना शुरू कर दें, प्रभु के भय में चलें, प्रभु की भक्ति में चलें, प्रभु के वचन के अनुसार चलें, उसकी महिमा प्रशंसा करें। करोड़पति और खरबपति और अरबपति बनने के सपने मत देखें। प्रभु के भय में चलकर इस दुनिया में जय में अपने जीवन को चलाने का सपना देखें और यह विश्वास करें, मैं जिस प्रभु की सेवा कर रहा हूं वो मेरी जरूरतों को आवश्यकता के समय पर पूरा भी करेगा और भले कामों के लिए मेरे हाथों को बलवंत भी करेगा। प्रभु की स्तुति होने पाए। हम लूका उसके छठवें अध्याय की अड़तीसवीं आयत को पढ़ेंगे, जहां लिखा है, दिया करो, गिव, दिया करो तो तुम्हें भी दिया जाएगा। लोग पूरा नाप दबा दबा कर और हिला हिला कर और उभरता हुआ तुम्हारी गोद में डालेंगे, क्योंकि जिस नाप से तुम नापते हो उसी से तुम्हारे लिए भी नापा जाएगा। जिस नाप से तुम नापते हो उसी से तुम्हारे लिए भी नापा जाएगा। दिया करो तो तुम्हें भी दिया जाएगा। परमेश्वर के वचन का यह उसूल है। अब हमें यह ध्यान देना है कि मैं कौन सा नाप, कौन सा माप मैं इस्तेमाल कर रहा हूं। परमेश्वर देख रहा है। लोग कहते हैं दशमांश देना चाहिए, वो देना चाहिए, ये देना चाहिए। प्रभु कभी और हमें वचन में से उस विषय में सिखाने का समय देगा। प्यारे मित्रों, यहां यह जरूरी है कि आप देखें कि आप कौन सा माप इस्तेमाल कर रहे हैं। आप जो नाप या माप इस्तेमाल कर रहे हैं वो बहुत जरूरी है, क्योंकि परमेश्वर जब आपको देगा, परमेश्वर भी उसी ढंग से आपके लिए मापेगा। और परमेश्वर जब मापता है, नापता है, दबा दबा कर, हिला हिला कर भरता है और उमड़ता हुआ अबंडेंस में आपको लौटा देता है। इसलिए ज्यादा बोएं, ज्यादा बोएंगे तो ज्यादा काटेंगे। अच्छा, मैं आपका ध्यान नीति वचन ग्यारहवां अध्याय मुझे बाइबल में से पढ़ने दीजिए, उसकी चौबीसवीं और पच्चीसवीं आयतों को। नीति वचन प्रोवर्ब्स 11, 24 एंड 25। ऐसे हैं जो छितरा देते हैं तो भी उनकी बढ़ती होती है, तो भी उनकी बढ़ती ही होती है। छितरा देते हैं, बो देते हैं, बोते रहते हैं, तो भी उनकी बढ़ती होती रहती है। और ऐसे भी हैं जो यथार्थ से कम देते हैं, यानी छुपाते हैं, बचाने की कोशिश करते हैं। आगे लिखा है, और इससे उनकी घटती हो होती है। अरे दुनिया की बुद्धि से कितना फर्क है। दुनिया में तो हम सीखते हैं भाई बटोरो बटोरो बटोरो, इकट्ठा कर लो तो बढ़ेगा, पर वचन में लिखा है छितराओगे तो बढ़ेगा, बटोरोगे तो घटेगा। 25वीं आयत में लिखा है उदार प्राणी हष्ट पुष्ट हो जाता है, उदार प्राणी हष्ट पुष्ट हो जाता है, और जो दूसरों की खेती सींचता है उसकी भी सींची जाएगी। अब हमने जितनी आयतों को देखा है उन आयतों का क्या है निष्कर्ष? यही कि अगर हम बोएंगे तो काटेंगे, कम बोएंगे तो कम काटेंगे, ज्यादा बोएंगे तो ज्यादा काटेंगे। सबसे अच्छी जमीन में बोएं, और मैं समझता हूं सबसे अच्छी जमीन प्रभु का राज्य है, प्रभु का काम। परमेश्वर के कामों में, प्रभु के राज्य के लिए अपने धन का, अपनी आशीषों का सबसे अच्छा भाग निकाले, बीज बनाकर उसे बो दे। परमेश्वर सब कुछ देख रहा है, उचित समय पर आपके लिए काम करेगा। यह नहीं कि आप बो इसीलिए रहे कि आपको दस हजार चाहिए, पचास हजार चाहिए, आप पांच सौ देकर पचास हजार पाना चाहते हैं। नहीं, ये नहीं होना चाहिए लक्ष्य। हम क्यों देते हैं? क्योंकि देना या बोना परमेश्वर का स्वभाव है। गिविंग इज गॉड्स नेचर. देना परमेश्वर का स्वभाव है। परमेश्वर ने क्या नहीं दिया, हमें सब कुछ दिया, सबसे बढ़कर अपने पुत्र को दे दिया, यीशु मसीह को दे दिया, क्रूस पर चढ़ा दिया। यीशु को तक रख न छोड़ा, बल्कि अपने पुत्र को क्रूस के ऊपर दे दिया, कुर्बान कर दिया। परमेश्वर का स्वभाव देने का स्वभाव है। इसलिए जो लोग परमेश्वर से प्रेम करते हैं उनका भी स्वभाव देने का स्वभाव होता है। वो कंजूस नहीं होते, वो देते हैं, बोते हैं, प्रभु के राज्य में बोते हैं और परमेश्वर उन्हें लौटाता है। मेरे पास बहुत सी गवाहियां हैं, पर मैं एक छोटी सी गवाही बांटकर इस संदेश को समाप्त करूंगा। एक बार की बात है, मुझे सेवा में ऐसा अनुभव हुआ कि सेवकाई के अंदर एक चार पहिए वाली गाड़ी की जरूरत है। अब हम लोग हैं पास्टर्स, मैं कद में ऊंचा हूं, मेरे लिए मारुति वैन, ओमनी वैन सही नहीं है, क्योंकि उसमें मैं बैठ नहीं सकता ढंग से। पर पास्टर होने के नाते वही एक गाड़ी है जो सस्ते में भी मिल जाए और जिसमें सात आठ लोगों को भी बिठा सके, पीए सिस्टम का भी सामान रख करके कहीं मीटिंग के लिए भाग सके। तो सारे पास्टर्स जो हैं ओमनी वैन से प्यार करते हैं लगभग, खास करके उत्तर भारत में। तो प्रभु से कहा, प्रभु एक ओमनी वैन ही दिला दे, सेकेंड हैंड भी चलेगी। ऐसे जब हम प्रार्थना कर रहे थे, अचानक से एक दिन दिल के अंदर एक प्रेरणा आई दिल के अंदर एक प्रेरणा आई, प्रभु ने एक प्रेरणा जगाई, क्योंकि कलाम सिखाता है कि अच्छी प्रेरणा प्रभु देता है। प्रभु ने जब प्रेरणा दी, मैं एक परमेश्वर के दास के पास गया। आज वो प्रभु के दास धरती पर नहीं है, वो प्रभु में सो चुके हैं। मैंने कहा, पास्टर जी मेरी गाड़ी में बैठो और मेरे साथ एक जगह चलो। कहां जाना है? नहीं, आप चलो मेरे साथ। वो मेरे साथ चल पड़े। मैं उनको कपड़े की एक अच्छी दुकान में लेकर के गया और मैंने कहा, पास्टर आपको जैसा सूट सिलवाना है, काफी साल पहले की बात बता रहा, आपको जैसा सूट सिलवाना है आप पसंद कर लो और सिलवा लो। एक बात कह दूं, उस समय मेरे पास एक पूरा सूट नहीं था। प्रभु ने प्रेरणा दी, उस प्रभु के दास को, उस बुजुर्ग प्रभु के दास को लेकर के गया और मैंने कहा, पास्टर जी आपकी पसंद का सूट सिलवा लो। उन्होंने अपनी पसंद से सिलवा लिया। ढाई हजार रुपए का बिल आया, वो मैंने दे दिया। उनको कुछ नहीं बताया, उनको कुछ पता भी नहीं चला, वो खुशी खुशी घर लौट गए। मैंने, मुझे ऐसा आया, मेरी पत्नी के साथ हमने, मैंने शेयर किया कि प्रभु हमसे चाह रहा है कि हम एक बीज बोएं ताकि हमारी चार पहिया गाड़ी की जरूरत पूरी हो जाए। प्यारे मित्रों, मैंने प्रार्थना किया, प्रभु इस ढाई हजार रुपए को सौ से गुना कर दे, ढाई लाख रुपए दे दे, ताकि हम एक मारुति वैन खरीद सकें। एक साल बीत गया, दो साल बीत गए। मैं भी धीरे धीरे जानता तो हूं कि प्रभु वफादार है, पर धीरे धीरे इस बात को भूल गया। प्यारे मित्रों, परंतु परमेश्वर भूल नहीं सकता, परमेश्वर भूल नहीं सकता। चार साल के पश्चात प्रभु ने एक अद्भुत काम किया। एक परिवार जिनकी एक फैक्ट्री कई सालों से बंद पड़ी थी और जिनके ऊपर करोड़ों रुपए का कर्ज था, ऐसा एक परिवार, कुछ लोग हमारे संपर्क में आए। उन्होंने अपनी समस्या हमें बताई। प्यारे मित्रों, हमने मिलकर उनके लिए प्रार्थना की। उस बंद फैक्ट्री में हम लोग गए, कई लोग मिलकर के गए। बंद फैक्ट्री में हमने प्रार्थना की और कहा, प्रभु जैसे लाजर को चार दिन के बाद, मृत्यु के चार दिन के बाद जिंदा कर दिया, इस बंद फैक्ट्री को फिर से जिंदा कर दे, जीवित कर दे। उस घर में हम लोग गए, तीन दिन उपवास करके प्रार्थनाएं की। प्रभु का रहम हुआ। कुछ समय के बाद फैक्ट्री का एक भाग फिर से चलने लग गया, कुछ जमीन बिक सकी और करोड़ों रुपए का कर्ज दूर हो गया, आमदनी का रास्ता खुल गया। इस परिवार के कई लोगों ने मिलकर के परमेश्वर को आभार प्रकट करने के लिए मुझे एक तोहफा देना चाहा और यह तोहफा पचास हजार से शुरू हुआ कि मैं एक मोटरसाइकिल खरीद सकूं। हमारी बातचीत चलती रही। सेवा की जरूरत के बारे में उनको जब पता चला, धीरे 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 वो आंकड़ा बढ़ता गया। एक लंबी कहानी है, मैं छोटा करके आपको बताना चाहता हूं कि परमेश्वर ने ऐसा अद्भुत काम किया, उन लोगों ने मिलकर के ढाई लाख रुपए दे दिए और मैं ढाई लाख रुपए लेकर के आ गया। मैंने सोचा, ओह प्रभु तेरा धन्यवाद, अब एक मारुति वैन खरीदेंगे। प्यारे मित्रों, बीज तो कब बोया था, चार साल के बाद जब हमें हम भूलने को लग गए, प्रभु को सब याद था। ढाई लाख रुपए लेकर आ गया कि वैन खरीदूंगा। लगभग दो ढाई महीने ये ढाई लाख रुपए मेरे पास रहा, पर परमेश्वर ने वैन खरीदने की अनुमति नहीं दी। कुछ समय के बाद उसी परिवार, उसी खानदान के कुछ और लोगों ने मिलकर के जब हमारी सेवकाई की जरूरत को जाना, तो उन्होंने मिलकर ऐसा हाथ बढ़ाया कि हम परमेश्वर की सेवकाई के लिए एक बड़ी गाड़ी, एक सुमो ग्रैंडे गाड़ी खरीद सके 2010 में, जो उस समय सात लाख से ऊपर की थी। हमने क्या सोचा था कि एक मारुति वैन खरीद लें, परंतु परमेश्वर की इच्छा दूसरी थी। प्रभु ने उस बीज को सम्मानित किया, प्रभु ने अपने वचन को पूरा किया, और जब प्रभु ने दिया तो हमारी सोच से बढ़कर दिया। यही प्रभु आपके लिए काम कर सकता है। विश्वास कीजिए, बीज बोइए, प्रभु के साथ वफादारी में चलिए, प्रभु आपको आशीष जरूर देगा।
आराध्य है यीशु मसीह, झुकता हूँ मैं प्रभु जी। तेजस्वी रूप तेरा, आनंद मेरे दिल का। तेजस्वी रूप तेरा, आनंद मेरे दिल का। जानता हूँ तेरे हाथ पोंछते हैं मेरे आंसू। जानता हूँ तेरे हाथ पोंछते हैं मेरे आंसू। आराध्य है यीशु मसीह, झुकता हूँ मैं प्रभु जी।
तेजस्वी रूप तेरा आनंद मेरे दिल का। तेजस्वी रूप तेरा आनंद मेरे दिल का। तेरी बाहों का आलिंगन देता है बल मुझको। तेरी बाहों का आलिंगन देता है बल मुझको। आराध्य है यीशु मसीह, झुकता हूँ मैं प्रभु जी। तेजस्वी रूप तेरा आनंद मेरे दिल का। तेजस्वी रूप तेरा आनंद मेरे दिल का।
मुझे देखने वाले प्रिय अजीजों, जैसा कि आप जानते हैं कि shifalaya कलीसिया के द्वारा हर साल सत्रह दिनों का एक सेवा प्रशिक्षण चलाया जाता है। परमेश्वर ने इस कोर्स को बहुत सफलता दी है। 2009 से लेकर के अब तक सात बैच ट्रेनिंग पूरा करके जा चुके हैं। हर वर्ष उत्तर भारत के करीब 10-12 राज्यों से 50-60 लोग आते हैं दिल्ली में, हमारे यहाँ ठहरते हैं सत्रह दिनों तक और एक इंटेंसिव ट्रेनिंग प्राप्त करके वापस अपनी कलीसियाओं में जाते हैं और पासबानों के साथ सेवा में सहयोग देते हैं। कुछ लोगों को परमेश्वर सेवा के लिए बुलाता है तो वो गांव में रूरल चर्च प्लांटिंग के लिए चले जाते हैं, कुछ लोग आगे की पढ़ाई के लिए चले जाते हैं। इस तरह परमेश्वर ने इस कोर्स को इस्तेमाल किया है बहुत से लोगों को प्रभु की सेवा के लिए तैयार करने में। अब तक करीब 400 लोग ट्रांसफॉर्मेशन कोर्स के द्वारा आशीष पा चुके हैं। आज इन 400 लोगों में से अधिकांश लोग उत्तर भारत के विविध राज्यों में अपनी कलीसियाओं के साथ मिलकर सेवाओं में सक्रिय हैं। अब मौका आपका है। हम जानते हैं कि बहुत से लोग एक साल दो साल जाकर बाइबल स्कूल में पढ़ाई नहीं कर पाते हैं, परंतु वचन की अच्छी शिक्षा और मसीह सिद्धांतों का सुदृढ़ आधार होना बहुत जरूरी है। तो हमारी ये कोशिश है कि एक साल के बाइबल कोर्स के सिलेबस को हम बहुत ही कंडेंस्ड फॉर्म में बहुत ही संक्षेप में हम सत्रह दिनों में सिखाने का प्रयास करते हैं और कई सब्जेक्ट्स, करीब दस सब्जेक्ट्स सिखाए जाते हैं, जिनमें कुछ सब्जेक्ट्स हैं जैसे church history, Christian doctrines, Bible survey, Acts of the Apostles, evangelism and church planting, spiritual warfare, ऐसे महत्वपूर्ण क्रिश्चियन थियोलॉजी, क्रिश्चियन थियोलॉजी के विभिन्न ब्रांचेस का बहुत कंडेंस्ड फॉर्म हम सत्रह दिनों में सिखाते हैं। इस बार ये कोर्स चौदह अप्रैल सुबह नौ बजे से लेकर तीस अप्रैल शाम पांच बजे तक चलेगा। रजिस्ट्रेशन आपको अभी से कराना है। आप हमारे नंबर पर zero nine two one three two one seven five one seven पर कॉल करें और कॉल करके अपना नाम रजिस्टर कराएं। रजिस्ट्रेशन कराते वक्त आपको फीस का एक छोटा सा भाग फाइव हंड्रेड रुपीज आपको हमारे बैंक में डिपॉजिट करना होगा, तब आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। बाकी फीस आप जब दिल्ली आएंगे तब आप पे कर सकते हैं। इस बार जो कोर्स का फीस है वो वन थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज है। पांच सौ रुपये आप पहले रजिस्ट्रेशन दे देंगे और जब आप दिल्ली में कोर्स के लिए आएंगे तब आप बाकी तेरह सौ रुपये देंगे। इसमें हमारा खर्चा बहुत ज्यादा होता है, करीब चार हजार रुपये एक विद्यार्थी के ऊपर हमारा खर्च आता है, पर हम फिफ्टी परसेंट से ज्यादा स्कॉलरशिप देते हैं और वो शुभ चिंतकों के द्वारा, हमारी कलीसिया के लोगों के द्वारा हम रेज करते हैं। तो ये सुअवसर ना खोएं। जब ये कोर्स समाप्त होता है, एक बहुत सुंदर सा सर्टिफिकेट, जैसा आप मेरे हाथ में सर्टिफिकेट पिछले साल के कोर्स का देख रहे हैं, एक बहुत सुंदर सा सर्टिफिकेट भी हम जो है पास होने वालों को देते हैं और हिंदी में सारे सब्जेक्ट्स का नोट्स भी देते हैं। तो गॉड ब्लेस यू, जरूर इस मौके का फायदा उठाएं।